इसWhereD Dart राम मंदिर पर C.M. योगी का बड़ा बयान, विदेश से पि.M. मोधी ने किया इशारा अयोध्या में C.M. योगी ने राम लला के दर्शन किये इसी के साथ कहा जाने लगा कि राम मंदिर के निर्मान की दिशा में बीजेपी ने अपनी रणनीती पर काम शुरू कर दिया है अयोध्या में राम मंदिर के निर्मान को लेकर फिर से सुब्गाहट शुरू हो गई है देश के सियासी माहौल को अगर ध्यान से देखा जाए तो ये BJP के पक्ष में दिखाई दे रहा है जिस तरह की राजनीती BJP करती है माहौल उसके मताबिक बन रहा है ये BJP की रणनीती है या फिर विरोधी दलों की गलती इस पर चर्चा की जा सकती है केरल में कॉंग्रेस कार्यकरताओं का बच्छरा काटना पूरे देश में गौवद को लेकर बयानों का दौर इस मुद्दे पर बीजेपी को घेरने की कोशिश करना देश की बहुसंख्यक आबादी ये सब कुछ देख रही है जिसे बीजेपी साधने में सफल रही है इसी सिलसले में राम मंदिर का मुद्दा भी आता है राम मंदिर का मुद्दा एक बार फिर से गर्म हो रहा है तरसल बाबरी केस में बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं पर मंगलवार को आरोकते किये गए उससे पहले आर्वानी ने CM योगी से मुलाकात की थी। उसके बाद बुधवार को योगी आदित्यनाथ रामलला के दर्शन करने के लिए अयोध्या पहुँचे। ये सयोग नहीं हो सकता है। पंद्रह साल बाद कोई मुख्य मंत्री आयोध्या में राम के दर्शन के लिए पहुचा। योगी से पहले राजनात सिंग ने आयोध्या में रामलला के दर्शन किये थे। ये एक संकेत है कि राम मंदिर को लेकर बीजेपी ने अपनी रणनीती पर काम शुरू कर दिया है। अयोध्या में सियम योगी का जाना वो भी बाबरी केस में बीजेपी निताओं पर आरोपते होने के बाद। ये साफ कर रहा है कि बीजेपी अपने पक्ष में बन रहे माहौल को पूरी तरह से भुना रही है। यूपी चुनाव के समय आपको याद ही होगा कि बीजेपी को देखे तो पता चलता है कि विपक्षी दल बीजेपी को घेरने में नाकाम रहे हैं। दरसल विपक्षी दलों के पास बीजेपी को घेरने का कोई मुद्दा नहीं है। गोरक्षक बीफ और असहिशनुता को लेकर बीजेपी सरकारों पर हमला किया जाता है। ये सारे मु मंदिर का मुद्धा फिर से चर्चा में आ गया है। अगर CM योगी राम मंदिर को लेकर बड़ा फैसला करते हैं तो ये BJP के मिशन 2019 के लिए सबसे बड़ा बूस्ट होगा। लोकसभा में जीत की राही उपी से निकलती है। योगी इस मामले में PM मोदी की बहुत बड़ी मद कर सकते हैं। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया।